नमस्कार मित्रों, जय मातादी, संकट मोचन जय महाबली, दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में तुला राशिवालों, कैसे हैं आप सब? आप सब बहुत अच्छे होंगे, और संकट मोचन वीर महाबली जी से आपके लिए दोनों हाथ जोड़कर प्रार्थना करते हैं, कि है प्रभु संकट मोचन वीर हनुमान जी, आप किसी को भी नाराज मत रखना, किसी को भी उदास मत रखना, आप सभी को बराबर खुशियां देना, सभी को धेर सारा धन संपदा देना, ताकि सभी के जीवन काल में दिन दो गुनी रात, चोगुनी तरक्की होता रहे, प्रभु मेरी आप से बस इतना ही अनुरोध है, मेरे प्यारे मित्रों, अब आप हो जाएए तैयार, क्योंकि संकट मोचन वीर महाबली जी के रहे हैं, जी हाँ, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, पूरे 11 सालों बाद आई बड़ी खुशखबरी, अब आपकी राशिवालों का भाग ये उदय होने से कोई नहीं रोक सकता, अगले 24 घंटे के अंदर मिलेगी, बहुत बड़ी खुशखबरी लिख कर ले लो जी हाँ, दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, ढोल भी बजेगा और मिठाई भी बटेगी, क्योंकि आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, आपके लिए बहुत बड़ा सर्प्राइज है, जी हाँ, दोस्त हो जाओ, तैयार धनकी देवी माता रा लक्ष्मी जी के आशीरवात से मिलने वाली है, बहुत बड़ी खुशखबरी, जी हाँ, और यह खुशखबरी पूरे 11 सालों के बाद आई है, जी हाँ, दोस्तों, धनकी देवी माता रानी लक्ष्मी जी की आशीरवात से, अब आपके जीवन में ऐसा चमतकार होगा, ऐसा परिवर्तन होगा, जो की दोस्तों आपने कभी सोचा भी नहीं होगा, जी हाँ, ऐसा बदलाव अगले 24 घंटे के भीतर आपकी राशेवालों के जीवन में दिखाई देगा, जी हाँ, दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दे, मंगल ग्रह का ऐसा परिवर्तन आज तक नहीं हुआ था, जी हाँ, और ना ही कभी ऐसा परिवर्तन होगा, दोस्तों बता दे, अब आपके जीवन में फिर से वही मौज मस्ती, वही आजादी फिर से शुरू होने वाला है, अब आप अपनी जिन्दगी को राजाओं की तरह ज्योंगे, जी हाँ, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दे, धन की देवी माता रानी, लक्ष्मी जी, अब आपको सब कुछ देने वाले हैं, जी हाँ, दोस्तों, अब आने वाले समय में आपके पास घर भी होगा, बांगला भी होगा, गाडी भी होगी, रुप्या पैसा भी होगा, जी हाँ, दोस्तो बता दे, अगले 24 घंटे के अंदर आपकी कुंडली में मंगल ग्रह बहुत बड़ा तांडव करने वाले जी हाँ, जिससे की सारा चीज उलट-पुलट हो जाएगा अगले इन 24 घंटे के अंदर आपको वहां से लाब होगा, जिसकी उम्मीद आपने नहीं की होगी जी हाँ, वहां से आपको कुछ कभी मिलेगी, इसके बारे में आपने सोचा भी नहीं होगा अचानक से आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव दिखाई देगा जी हाँ, दोस्तों, अगले 24 घंटे के अंदर ऐसा बदलाव आपकी जिंदगी में होगा सुनकर घर और परिवार खुशी से नाचेगा जी हाँ, दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही अलग है बहुत ही खास है इसलिए दोस्तों, वीडियो को बिलकुल भी मिस ना करें और इसे शुरू से लेकर अंत तक देखें लेकिन उससे पहले प्रभु महाबली और धन की देवी, मातारानी, लक्ष्मी जी की जितने भी सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं वह सभी बिना देर किये वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में जय महाबली, जय मा, लक्ष्मी जय मा, तारा चंडी जरूर लिखियेगा इससे आपका आने वाला समय शुभ हो दोस्तों मुबारक हो, तूट गया आपकी किस्मत की जंजीर जी हाँ भगवान, इंद्रदेव जी ने तोड़ा आपकी किस्मत की जंजीर जी हाँ, अब आपको भगवान, इंद्रदेव जी के आशीरवाद से मिलने वाली है बहुत बड़ी खुशखबरी जी हाँ दोस्तों, खुशखबरी ऐसी होगी सुनने के बाद आप भी गली मोहले में कूद कूद कर नाचोगे जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं दोस्तों भगवान के घर देर है, अंधेर नहीं भगवान जब भी देते हैं देते हैं छप पर फाड़ के जी हाँ जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें जीवन जीने का असली मजा अब आने वाला है किसे कहते हैं जीवन का असली सुख हो अब आपको मालूम होने वाला है आपको पता चलने वाला है जी हाँ दोस्तों क्योंकि दोस्तों आपके उपर भगवान इंद्रदेव जी का साया पड़ चुका और भगवान इंद्रदेव जी ने आपके रास्ते से सभी दुख तकलीफ, सभी परेशानियों को जड़ खत्म कर दिया है जी हाँ, अब आपको भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा दोस्तों, जिन कामों में आपको अभी तक सफलता नहीं मिल पा रही थी बनते बनते काम पूरा होते होते बीच में ही अटक जा रहा था किसी परेशानी की वजह से आप अपने जीवन में आगे नहीं बढ़ पा रही थी तो अब आपको इन सभी प्रकार की समस्याओं से देवों के देव भगवान इंद्रदेव जी छुटकारा दिलाने वाले किस तरह से आपको भाग्य का साथ मिलेगा आपको अपनी दैनिक दिन चर्या किस तरह से व्यथित करनी है कितना हद तक ग्रह को चढ़ा आपके अनुकूल रहेगा ग्रह गोचर का क्या प्रभाव आपके उपर पड़ेगा इन सभी की महत्वपून जानकारियां आज की वीडियो को अंत तक देखिए अगले 24 घंटे के अंदर भाग्य के देवता भगवान शनी देव जी खोलेंगे आपका बंद किस्मत का ताला जी हां दोस्तों बता दें अगले 24 घंटे के अंदर आपकी किस्मत ऐसी शोर मचाएगी तरक्की देखकर लंगड़ा भी नाचने ल क्योंकि दोस्तों आपका बंद किस्मत का ताला खुल चुका है जी हां दोस्तों भाग्य के देवता भगवान शनी देव जी ने दे दिया पांच बहुत बड़े शुब संकेत जी हां दोस्तों जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें आपकी जिंदगी का सबसे बड़ा सर्प्राइज भगवान शनिदेव जी अगले 24 घंटे के अंदर आपको देने वाले हैं जी हाँ बता दे अगले 24 घंटे के अंदर आपकी राशिवालों के जीवन में ऐसा महा चमतकार होगा महा परिवर्तन होगा जिनके बारे में किसी ने सोचा तक नहीं होगा जी हाँ दोस मेरे प्यारे मित्रों, आपके लिए बहुत बड़ा सर्प्राइज है और ऐसी सर्प्राइज आपको मिलेगी जिसे सुनकर पूरे गली मोहले में कितना हद तक ग्रह को चड़ा आपके अनुकूल रहेगा। बंद किस्मत का ताला जी हाँ दोस्तों बता दें अगले 24 घंटे के अंदर आपकी किस्मत ऐसी शोर मचाएगी तरक्की देखकर लंगड़ा भी नाचने लगेगा। शनिदेव जी ने दे दिया पांच बहुत बड़े शुब संकेत। जी हाँ दोस्तों मेरे प्यारे मित्रों आपके लिए बहुत बड़ा सर्प्राइज है। और ऐसी सर्प्राइज आपको मिलेगी जिसे सुनकर पूरे गली महले में आप मिठाई बटवावोगे। जी हाँ दोस्तों दोस्तों हम आप सभी को बता दें। भगवान शनिदेव जी ने भेज दिये हैं। बहुत बड़े गुप्त संदेश जोकी अगले 24 से लेकर 36 घंटे के अंदर यह गुप्त संदेश आपको प्राप्त होने वाला है। जी हाँ दोस्तों उसके लिए तयार रहना। अगले 36 घंटे के अंदर अगर आपको शुब संदेश नहीं मिला तो मेरा नाम बदल कर रख देना। जी हाँ दोस्तों जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें। आज का यह वीडियो आप सभी के जीवनकाल के लिए रामबान साबित होने वाला है। जी हाँ दोस्तों दोस्तों आज वह इंसान बहुत ही भाग्यशाली होगा जो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख गा। जी हाँ जो नसीब वाला होगा जिनकी किस्मत अच्छी होगी वही इस वीडियो को अंत तक देख पाएगा क्योंकि ऐसी खुश्खबरी ऐसा सर्प्राइस आपको हर रोज नहीं मिलेगा। जी हाँ क्योंकि दोस्तों बहुत ही दिनों बाद आपकी कुंडली में इस तरह के शुब संयोग का निर्मान हुआ है जो कि आपकी किस्मत को चमक देगी। जी हाँ ऐसे में दोस्तों आपका दाइत्व बनता है कि थोड़ा सा समय निकाल कर इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देखें दोस्तों इससे बड़ा शुब संकेत अब और क्या होगा। अगले 24 घंटे के अंदर आपकी जिंदगी में करेगा एक जबरदस्त बदलाव। जी हाँ जानकार के लिए हम आप सभी को बता दें। आज की यह वीडियो अगर आप नजर अंदाज करोगे तो आपसे बड़ा मूर्ख इस धर्ती पर कोई नहीं होगा। जी हाँ क्योंकि दोस्तों अब आपका एक सुनहरा समय शुरू होने वाला है। जी हाँ बता दें अगली 24 घंटे के अंदर पांच बहुत बड़ी खुशखबरी आपकी राशेवालों को मिलने वाला है। जी हाँ मेरे प्यारे मित्रों जानकारी के लिए हम आप सभी को बत अगल बगल में कोई ना हो तभी इस वीडियो को देखना तभी आप इस वीडियो को अच्छे से समझ पाओगे जो राज की बात हम आपको बताने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों दोस्तों जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें। आपकी किस्मत का एक नया अध्याय चुके हैं जो कि दोस्तों आपकी जिंदगी का एक सुनहरा सफर शुरू हो चुका है। जी हाँ भगवान श्री हरी विश्नु जी के आशीरवात से और भगवान श्री सूर्य नारायन जी के आशीरवात से मिलने वाली है बहुत बड़ी खुश खबरी। जी हाँ यानी की दोगुना फल अब आपको मिलने वाला है। जी हाँ क्योंकि भगवान जब भी देते हैं चप पर फाड़ के देते हैं। अगर आपके कर्म अच्छे हैं तो भगवान आपकी खाली जोली भर देंगे। जी हाँ क्योंकि अगले 24 घंटे के अंदर ही अंदर एक दो नहीं लाब होगा। आपका पारिवारिक जीवन में कौन-कौन से सुधार होंगे। दैनिक दिन्चर्या में कौन सी सावधानिया का पालन करनी हैं इन सभी के ऊपर विस्तार से चर्चा करेंगे। दोस्तों अगले 24 घंटे का समय आपके लिए सोने पर सुहागा रहने वाला है। आपको अपनी मेहनत का पूरा लाब मिलेगा। देखिए दोस्तों आज आपकी इंकम बढ़ेगी। कार्यक्षेत्र में लाब होगा। आज आप ज्यादा से ज्यादा अपने विशेश कारियों पर देंगे। इससे आपको अत्यधिक लाब होगा। आज नौकरी में प्रमो आगे का भरपूर साथ मिलने से आपकी आर्थिक स्थिती बहतर होगी। रुका हुआ धन मिलेगा। फंसा हुआ पैसा मिलेगा। नए कामों की शुरुआत कर सकते हैं। और जो लोग सिंगल हैं उनके जीवन में कोई महमान दस्तक देने वाला है। यानि की शादी विवाह के योग्य बना रहे हैं। आपके घर में खुशी का माहौल रहेगा। और रिष्टेदारों का आना जाना आपके घर लगा रहेगा। आपका धन खर्च बढ़ेगा। आपकी आमदनी बढ़ेगी। नए स्रोतों से लाब होगा दोस्तों। जैसा कि आपने सुना है कि 11 साल रहकर नौकरी करते हैं या फिर बिजनस व्यापार करते हैं। इस योग की वजह से उन सभी रातों को अधिक से अधिक लाब होगा। जी हां कारोबार कर रही जाता को बहुत अच्छा लाब देखने को मिलेगा। देखिए दोस्तों नौकरी पैसा लोगों को बेहतरीन कार या प्रणाली की वजह से तरक्की मिल सकती है। देखिए दोस्तों इस समय किसी भी तरह के रिस्क लेना कभी आपके लिए परेशानी का कारण बन सकता है। इसलिए अगर किसी काम में आपको डाउट लग रहा है तो उसे कम को आज स्थगित रखें। जी हां। इस समय कोई भी बड़ा फैसला लेने के लिए समय उतना अनुकूल नहीं है। इसलिए भविश्य के लिए कोई भी फैसला लेने जा रही है। तो अभी रुक जाईए दोस्तों। जैसा कि आपने सुना है आपकी किस्मत की जंजीर टूट चुकी है। जी हां। आपने बिल्कुल सही भगवान इंद्रदेव जी ने तोड़ दिया है। अब आपको भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा। सोचे हुए सभी कम समय पर पूरे होंगे। आपके जीवन श्री सभी प्रकार के नेगेटिव सोच नकारात्मक विचार दूर होंगे और आपके मन में अच्छी अच्छी सोच आएंगे। इसे आप अपने जीवन में लागू करके आप अपने जीवन में अपना कर बहुत अच्छा लाभ प्राप्त कर सकते हैं और आप अपने जीवन में आगे बढ़ सकते हैं। जी हाँ देखिए दोस्तों सारा खेल सोच का ही है। मन की एक मिनट में जिन्दग देखिए दोस्तों आपकी इंकम बढ़ने से आपकी आर्थिक स्थिती अच्छी होगी। जिससे आप माला माल हो जाओगी। जी हाँ बता दें आपके भाग्य का तारा खुल चुका है। जो आपके नसीब में है, जो आपकी किस्मत में है। उसे भगवान शनी देव जी आपको देने वाले। जी हाँ दोस्तों नौकरी में प्रमोशन के योग बन रहे हैं। आपकी इनकम बढ़ेगी। कार्यक्षेत्र में अधिक से अधिक लाब होगा। आप सबसे अच्छी बात यह है कि लंबे समय से पेंडिंग पड़े अधूरे कामों को पूरा करेंगे। धान व्यापार में अधिक से अधिक लाब देखने को मिलेगा। महत्वपूर्ण गुड नि और अगर किसी नए काम की शुरुआत करने जा रहे हैं तो आप अपने जीवन साथी से नए कामों की शुरुआत कराए तो आपके लिए बहतर रहेगा और उसमें आपको विशेश लाब देखने को मिलेगा। जी आपकी आमदनी बढ़ेगी। नए सरोतों से लाब होगा द नौकरी करते हैं या फिर बिजनेस व्यापार करते हैं इस योग की वजह से उन सभी रातों को अधिक से अधिक लाब होगा। जी हां कारोबार कर रही जाता को बहुत अच्छा लाब देखने को मिलेगा। देखिए दोस्तों नौकरी पैसा लोगों को बेहतरीन कार्य प्र जी हाँ, इस समय कोई भी बड़ा फैसला लेने के लिए समय उतना अनुकूल नहीं है, इसलिए भविश्य के लिए कोई भी फैसला लेने जा रही है, तो अब भी रुख जाईए दोस्तों, जैसा कि आपने सुना है, आपकी किस्मत की जन्जीर तूट चुकी है, जी हाँ, अब आपको भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा, सोचे हुए सभी कम समय पर पूरे होंगे, आपके जीवन श्री सभी प्रकार के नेगेटिव सोच, नकारात्मक विचार दूर होंगे, और आपके मन में अच्छी अच्छी सोच आएंगे, इसे आप अपने जीवन में प्राप्त कर सकते हैं, और आप अपने जीवन में आगे बढ़ सकते हैं, जी हाँ देखिए दोस्तों, सारा खेल सोच का ही है, मन की एक मिनट में जिन्दगी नहीं बदलता है, लेकिन एक मिनट में सोच कर लिया गया फैसला, आपकी पूरी जिन्दगी को बदल सकती है, जी आज आप दिन का अधिकतर समय अपने परिवार वालों के साथ, अपने दोस्तों के साथ समय व्यतीत करेंगे, जिससे आपको आपके पूरे परिवार वालों को खुशी हो, देखिए जो लोग नए कामों की शुरुआत करने जा रहे हैं, बोलो आज के दिन, किसी भी तरह के र आपके भाग्य का तारा खुल चुका है, जो आपके नसीब में है, जो आपकी किस्मत में है, उसे भगवान शनी देव जी आपको देने वाले, जी हाँ दोस्तों, नौकरी में प्रमोशन के योग बन रहे हैं, आपकी इंकम बढ़ेगी, कार्यक्षेत्र में अधिक से अधि लाब होगा, आप सबसे अच्छी बात ये है कि लंबे समय से पेंडिंग पड़े अधूरे कामों को पूरा करेंगे, धान व्यापार में अधिक से अधिक लाब देखने को मिलेगा, दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, आपकी जिंदगी में एक जबरद आती जी के आशीरवात से अब आपकी जिंदगी सुधारने वाली है, जी हाँ, क्योंकि दोस्तों, अब आपके जीवन में बहुत बड़ी बड़ी खुश्खबरी आने वाली है, जिससे कि आप माला माल हो जाओगे, जी हाँ दोस्तों, अब आपका सपना सच होने वाला है, दोस्तों इस दुनिया में सभी लोग चाहते हैं कि उन्हें कभी भी कोई चीज की कमी न हो लेकिन उसके लिए मेहनत और प्रयास कोई नहीं करना चाहता है जी हाँ दोस्तों लेकिन कभी कभी बिना मेहनत का भी फल मिलने लगता है ऐसा ही कुछ अब आपके जीवन काल में होने वाला है अब आपको बिना मेहनत का फल मिलेगा क्योंकि आप पिछले समय अंतराल में बहुत मेहनत किये हैं जिसका सही फल सही क्रेडिट नहीं मिला था इस मेहनत का फल अब आपको मिलेगा भगवान भोले नात जी के आशीरवाद से जी हाँ दोस्तों दोस्तों एक बात हमेशा याद रखिएगा कि जीवन में बुरा वक्त भी आता है और अच्छा वक्त भी आता है उसे समय आपको सिर्फ ध्यान रखना है कि अगर अच्छा समय चल रहा हो तो घमंड मत करना उस अच्छे समय में कभी भी इतराना मत और अगर बुरा समय चल रहा हो तो टेंशन मत लेना चिंता मत करना और थोड़ा सा इंतजार जरूर करना क्योंकि दुख और सुख हमारे जीवन के साथ ही है वह तो आते जाते रहेंगे जिस तरह से घड़ी में काटा चलते रहता है इस तरह से हमारे जीवन में दुख और सुख आते जाते रहते है अगर आज सुख है तो कल दुख भी आएगा और अगर आज दुख में है तो कल सुख जरूर मिलेगा क्योंकि यही इस प्रकृती का नियम है भगवान को पता है कि किसको क्या देना है और किसको क्या नहीं देना है आप अपने जीवन में अच्छे कर्म करते रहिए जब आपकी बारी आएगी तब भगवान आपको बुला कर देंगे जी हाँ आखिर कब तक दुख भरी जिन्दगी जियोगे अगर आप अपने जीवन में सुक शान्ती चाहते हैं तो आप एक छोटा सा कम करें आप अपने जीवन में तरक्की करना चाहते हैं तो आप सुबह सूर्योदय होने से पहले उठने की कोशिश करें और सबसे पहले अपने दोनों हाथों को देखें और उन्ही दोनों हाथों को जोड़ कर ईश्वर को प्रणाम करें और उनका नाम ले आप किसी भी भगवान का नाम ले सकते हैं क्योंकि सभी भगवान एक ही हैं इससे आपको ईश्वर का तुरंत आशिरवाद प्राप्त होगा और आपके जीवन में कोई भी समस्या नहीं रह आप वह आपके पूरे परिवार पर सदैव बना रहेगा, तो आप जरूर लिखिएगा दोस्तों, मेरी एक एक बात को ध्यान से सुनो, क्योंकि बहुत बड़ा धन लाब होगा दस, बड़ी खुश्खबरी एक साथ मिलेगी जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें, कि आपके घर को स्वर्ग बनाने में एक त्रिलोकी का हाथ है, आखिर क्यों है, यह जानकर आपके भी पैरों तले जमीन खिसक जाएगी जी हाँ दोस्तों, आप में कुछ खास बात जरूर है, बड़े ही नसीब वाले हैं आप, जो कि दोस्तों, आपके उपर साक्षात देवों के देव महादेव जी का हाथ है जी हाँ, आप सभी को बता की दोस्तों, बहुत ही जल्द आपका घर स्वर्ग बनने वाला है, तो आपको बताना चाहेंगे माँ भवानी की कृपा से, आप सभी के जीवन काल में कुछ ऐसा चमतकार होने वाले हैं, कुछ ऐसा बड़े बदलाव होने वाले हैं, जिन्हें अगर आप जानेंगे, तो आपको भी अपनी आँखों पर यकीन नहीं होगा जी हाँ दोस्तों, यह समय से भगवान भोलेनाद जी का कृपा, आप सभी के जीवन काल पर पढ़ने वाला है, दुनिया का कोई ताकत आपको आगे बढ़ने से नहीं रोक पाएगा यह कुछ विशेश बातों को अगर आप अपने जीवन में अपना लेते हैं, तो दोस्तों आप सभी को बता दें, कि जिसके उपर भगवान का साया पढ़ जाता है, उनके तूटी-फूटी किसमत भी चमकने लगती है दोस्तों ऐसा ही, अब आप सभी के जीवन काल में होने वाला है, साक्षाद देवों के देव महादेव आपके घर को स्वर्ग बनाने वाले हैं, इश्वर के आशीरवाद से अब आपके दिमाग में ऐसे ऐसे आइडियाज आने लगेंगे, ऐसे ऐसे सोच विचार आएंगे जिन पर चलने से आपका जीवन ही पूरी तरह से परिवर्तित हो जाएगा। दोस्तों, आगे वीडियो और भी ज्यादा गंभीर होने वाली है, आपको ऐसे ऐसे जानकारियों के बारे में अवगत कराने वाले हैं, सच में अगर इन्हें जानेंगे तो आपकी भी आँखें नम हो जाएगी, आज का दिन आपके लिए उत्तम रूप से फल दायक रहने आपको जल्दबाजी में किसी काम को करने से बचना होगा, नहीं तो कोई नुकसान हो सकता है, पारिवारिक बिजनेस में आपके परिवार के सदस्यों का पूरा सहयोग मिलेगा, धार्मिक कार्यक्रमों में शामिल हो सकते हैं, आप अपने कामों को सोच समझ कर करें, नहीं तो उससे आपको नुकसान हो सकता है, पिता जी की सेहत को लेकर आप लापरवाही बिल्कुल न दिखाएं, आज आपके चारों ओर का वातावरन खुशनुमा रहेगा, संतान आपकी उम्मीदों पर खरी उतरेगी, वह नौकरी में अच्छा नाम कमाएंगे, आप जीवन सा विद्यार्थी को लेकर कहीं लौंग ड्राइव पर जा सकते हैं, नौकरी में यदि आपको कुछ समस्याएं आ रही थी, तो आप बदलाव की योजना बना सकते हैं, आपको किसी पर भरोसा करने से बचना होगा, नहीं तो वह आपके भरोसे को तोड़ सकता है, आप अपने घर की साज सज्जा पर पूरा ध्यान देंगे, आज का दिन आपके लिए कुछ उलजने लेकर आने वाला है, जिससे आपका मन परेशान रहेगा, आज विद्यार्थी किसी नए कोर्स में दाखिला ले सकते हैं, जिसमें वह अच्छा प्रदर्शन करेंगे, आपकी कोई प् काम ना मिलने से आपका मन परेशान रहेगा, आपको अपने किसी दूर रह रहे परिजन से कोई खुश खबरी सुनने को मिल सकती है, आज का दिन आपके लिए समस्याओं भरा रहने वाला है, आप अपनी दिन चर्या में कोई बदलाव बहुत ही सोच विचार के साथ करें, यदि आप किसी नई योजना की शुरुआत करने जा रहे हैं, तो उसमें कुछ समस्या आ सकती है, आपका कोई मित्र आपके साथ धोखा कर सकता है, आपका मन बेवजह के कामों को लेकर परेशान रहेगा, माता पिता आपके कामों में आपको पूरा साथ देंगे, आप अप की शोर्स बढ़ने से आपको खुशी होगी, परिवार में माहौल खुशनुमा रहेगा, आपके अंदर ऊर्जा रहने के कारण आप कार्य को करने के लिए ततपर रहेंगे, आपके व्यवहार से लोग खुश रहेंगे, आपके परिवार में चल रही समस्याओं को लेकर आपकी आय बढ़ने से आपको खुशी होगी, आपके अंदर छुपी हुई प्रतिभाब बाहर निकलेगी, जिसे देखकर लोग हैरान रहेंगे, परिवार में आपकी दी गई सलाह लोगों को पसंद आएगी, जीवन साथ ही आपके साथ कंधे से कंधा मिला कर चलेंगे, जिस का पूरा साथ देंगे, ससुराल पक्ष का कोई व्यक्ती आप से मिलने आ सकता है, आपकी तरक्की की राह में आ रही बाधा दूर होगी, नौकरी से जुड़े लोगों को अपने कामों पर पूरा फोकस रखने की आवश्यक्ता है, नहीं तो उनके विरोधी परेशान कर सकत हैं, आप किसी नई प्रॉपर्टी में निवेश करने की योजना बना सकते हैं, आप यदि मार्केटिंग से जुड़ा कोई काम करते हैं, तो आपको बड़ा लाभ मिलेगा, विद्यार्थी अपने ज्यान को बढ़ाने की कोशिश में लगे रहेंगे, आज का दिन सामाजिक क्षेत्र में कार्यरत लोगों के लिए अच्छा रहने वाला है, उनके कामों से उनको सम्मान मिलने की संभावना है, आपके मित्रों की संख्या में भी इजाफा होगा, प्रेम जीवन जी रहे लोगों में किसी तीसरे व्यक्ति के आने के कारण लड़ाई जगड़े बढ़ करने की कोशिश में लगे रहेंगे, आपका सामाजिक दायरा बढ़ेगा, आज का दिन आपके लिए आर्थिक दृष्टि कोन से अच्छा रहने वाला है, आपको पारिवारिक मामलों में सोच समझ कर बोलने की आवश्यक्ता है, नहीं तो उसमें आपको भी खरी-खोटी को मिल सकती है, आपकी किसी नए काम के प्रतिरुची जागरित हो सकती है, माता-पिता के साथ आप किसी महत्व पूर्ण चर्चा में सम्मिलित हो सकते हैं, परिवार में किसी सदस्य को आपकी याद सता सकती है, आपको अपने सीनियर्स का पूरा साथ मिलेगा, यदि घूमन पिरने जाएं तो उसमें अपने कीमती सामानों की सुरक्षा अवश्य करें। आज का दिन आपके लिए कुछ उल्जनों भरा रहेगा। आपकी कोई बड़ी डील फाइनल होते होते अटक सकती है। आप अपने बिजनेस में जितनी मेहनत करेंगे उसमें उतना लाब नम मिलन से आप थोड़ा परेशान रहेंगे जिससे आपको निराशा हाथ लगेगी। यदि संतान के विवाह में आ रही समस्या को लेकर आप परेशान चल रहे थे तो उसमें आप आपने मित्र की मदद कर सकते हैं। आप अपने परिवार के सदस्यों को लेकर कहीं घूमने फिरने जा सकते हैं। आप दिल से लोगों का भला सोचेंगे लेकिन लोग इसे स्वार्थ समझ सकते हैं। आज का दिन आपके लिए लंबे समय से रुके हुए कामों को पूरा करने के लिए रहेगा। आपको किसी जरूरी मामले को सैयम रखकर निप्टाने की आवश्यक्ता है। विद्यार्थियों को अपने सीनियर्स का पूरा साथ मिलेगा। शेयर मार्केट से जुड़े लोगों के लिए दिन अच्छा रहने वाला है। आप अपने व्यापार में नवीनता ला सके ले तो आपके लिए बेहतर रहने वाला है। आज का दिन आपके लिए मिला जुला रहने वाला है आप अपने खर्चों को कंट्रोल करने की कोशिश करें क्योंकि बेफिजूल के खर्चे में बढ़ सकते हैं कार्यक्षेत्र में भी आपको अपने अधिकारियों का पूरा सहयोग मिलेगा सामाजिक क्षेत्रों में कार्यरत लोग आज कुछ नए लोगों से मेल जोल बढ़ाएंगे जो उनके कामों में उनकी सहायता करेंगे